आज की इस वीडियो में हम एफिलिएट लिंक के बारे में समझने वाले हैं कि एफिलिएट लिंक कब Share करें, कहां पर Share करें और कहां पर Share ना करें, कैसे Share करें, और अगर हमारे लिंक के ज़रिए कोई ज्वाइन करता है इकोसिस्टम को तो उसका डिटेल हमें हमारे इकोसिस्टम में कहां पर दिखेगा। सो एफिलिएट लिंक के रिगार्डिंग हम कंप्लीट डिटेल्स में बात करने वाले हैं। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि एफिलिएट लिंक के रिगार्डिंग आपको सभी पॉइंट आसानी से समझ में आ सके एंड आप एफिलिएट लिंक को आसानी से यूज़ कर सके। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि एफिलिएट लिंक कब Share करें। दो पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखिए। सबसे पहला पॉइंट कि अगर आपका इकोसिस्टम, आपका इकोसिस्टम का डैशबोर्ड अच्छे से वर्क कर रहा है, आप इकोसिस्टम के हर एक फीचर्स को आप यूज़ कर पा रहे हैं, यूज़ करने में अगर आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, मीन्स आपका इकोसिस्टम अच्छे से वर्क कर रहा है, then यहाँ पर आज से अभी से आप अपना एफिलिएट लिंक Share करना स्टार्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। एफिलिएट लिंक Share करने से पहले दूसरा पॉइंट ध्यान रखिए कि ONpassive के रिगार्डिंग आपके पास बेसिक नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए, ताकि जिसको आप एफिलिएट लिंक Share करने वाले हैं अगर वो पर्सन आपसे कोई क्वेश्चन करता है onpassive के रिगार्डिंग, प्रोडक्ट्स के रिगार्डिंग, इकोसिस्टम के रिगार्डिंग, तो आप उसको अच्छे से आंसर कर सके। जब आपके पास बेसिक नॉलेज हो सो डेफिनेटली एफिलिएट लिंक आप किसी भी न्यू पर्सन को Share कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करते हैं कि हम अपना एफिलिएट लिंक कहां पर Share करें। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, आप अपना एफिलिएट लिंक वहीं पर Share कीजिए जहां पर आपका पोटेंशियल कस्टमर है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर ऑफलाइन की बात करें सो ऑफलाइन के रिगार्डिंग अगर आप किसी को पर्सनली जानते हैं, हो सकता है वो आपका फैमिली मेम्बर हो, हो सकता है वो आपका रिलेटिव हो, हो सकता है वो आपका फ्रेंड हो, राइट। तो ऑफलाइन जितने भी पर्सन को आप जानते हैं, चाहे वो आपका बिजनेस पार्टनर हो या फिर आपका कॉलेज का फ्रेंड हो, कोई भी हो सकता है, आपके नियर डियर कोई भी हो सकता है, जिसको आप ऑफलाइन पर्सनली जानते हैं, डेफिनेटली अगर वो ONpassive का कस्टमर नहीं है, onpassive का अगर वो फाउंडर नहीं है, डेफिनेटली आप उसको अपना एफिलिएट लिंक Share कर सकते हैं एंड उसके रिगार्डिंग सारी जानकारी आप उसको बता सकते हैं फ्रेंड। अगर डिजिटली बात करें सो अगर आपके पास अपना यूट्यूब चैनल है या फिर अगर आपके पास वेबसाइट है, अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं, आपके पास अगर फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम पेज है, मीन्स अगर आप डिजिटली कनेक्टेड हैं सोशल मीडिया पे, सो डेफिनेटली अगर आपके फॉलोअर्स हैं अच्छे खासे तो वहाँ भी अपना एफिलिएट लिंक Share कर सकते हैं एंड उसके रिगार्डिंग सारी जानकारी आप दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका पोटेंशियल कस्टमर हो सकता है फ्रेंड। तो डिजिटली या फिर फिजिकली जिस तरीके से आप करना चाहते हैं उस तरीके से कर सकते हैं। जो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं, मीन्स जहां भी आपको लगता है कि आपका पोटेंशियल कस्टमर अवेलेबल है वहां पर अपना एफिलिएट लिंक Share कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि हमें अपना एफिलिएट लिंक कहां पर Share नहीं करना चाहिए।
फॉर एग्जांपल, अगर हम किसी onpassive के व्हाट्सएप ग्रुप में हैं जहां पर ऑलरेडी फाउंडर्स अवेलेबल हैं, कस्टमर्स अवेलेबल हैं, तो वहां पे अपना लिंक Share करने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम किसी onpassive के रिगार्डिंग फेसबुक ग्रुप में अवेलेबल हैं तो वहां पर भी हमें अपना Affiliate Link Share करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वहां पे founders and customer onpassive के रिगार्डिंग अवेलेबल हैं जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं इकोसिस्टम में, राइट। तो वहाँ पर हमें Share करने की ज़रूरत नहीं है। मीन्स ऐसा कोई भी जगह जहाँ पर onpassive के रिगार्डिंग फाउंडर्स अवेलेबल हैं, कस्टमर्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, जो इकोसिस्टम में रजिस्टर हैं, तो वहाँ पर हमें अपना Affiliate Link Share करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये पॉइंट ध्यान रखिए। कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स कि आप अपना फोकस वहाँ पर कीजिए जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा न्यू पर्सन अवेलेबल हों, जो onpassive के फाउंडर या कस्टमर ना हो, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो सके। एंड Affiliate Link Share करते समय ध्यान रखिए कि आप प्रोफेशनल वे में ही Share कीजिए, कंपनी के स्टैंडर्ड का ध्यान रखिए, क्योंकि आप onpassive कंपनी के फाउंडर हैं, IT company के फाउंडर हैं, आप ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो कंपनी के स्टैंडर्ड का ज़रूर ध्यान रखें फ्रेंड्स। अब हम बात करते हैं कि Affiliate Link कैसे Share करना है। Share करने के लिए डेफिनेटली एक सिंपल सा प्रोसेस है, अपना इकोसिस्टम लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद ध्यान रखिए कि आप एनडीए साइन कर चुके हैं तभी आपको Affiliate Link प्राप्त होगा इकोसिस्टम में। सो इकोसिस्टम लॉगिन करने के बाद सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में आप मेनू बार पे क्लिक कीजिए, वहाँ पर Affiliate Link दिखाई देगा। वहाँ पे Affiliate Link के पास में ही कॉपी का आइकन बना होगा, उस आइकन पे क्लिक कीजिए, आपका Affiliate Link कॉपी हो जाएगा। या फिर आप इकोसिस्टम के प्रोफाइल में चले जाइए, स्क्रॉल कीजिए, वहाँ पर आपको Affiliate Link दिखेगा, वहाँ पर कॉपी का ऑप्शन होगा, कॉपी पर क्लिक कर दीजिए, आपका Affiliate Link कॉपी हो जाएगा। कॉपी करने के बाद आप जिसको Share करना चाहते हैं उसके व्हाट्सएप पे जाइए, उसको Share कीजिए। लिंक Share करने के बाद जिस पर्सन को आपके साथ आपके ऑर्गेनाइजेशन में, आपके इकोसिस्टम में ज्वाइन होना है, रजिस्टर करना है, उन्हें उस लिंक पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही रजिस्ट्रेशन पेज सामने ओपन हो जाएगा। वहाँ पे कंप्लीट डिटेल फिल करने का ऑप्शन आएगा, जैसा कि first name and last name fill करना है। उसके बाद ईमेल आईडी फिल करना है, जो आपकी मर्जी हो ईमेल आईडी आप अपनी मर्जी से अपना ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। उसके बाद वहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करना है, यानी कि पासवर्ड फिल करना है, कंफर्म पासवर्ड फिल करना है। उसके बाद एक ईमेल आईडी फिल करना है जो आप परमानेंटली अपने मोबाइल में, अपने लैपटॉप में, डेस्कटॉप में यूज़ कर रहे हो या फिर यूज़ करने वाले हो, तो परमानेंट यूज़ होने वाला आपका ईमेल आईडी फिल कीजिए। उसके बाद क्रिएट ईमेल पर क्लिक कर दीजिए, आपका ईमेल क्रिएट हो जाएगा। और जैसे ही आप ईमेल पर क्लिक करेंगे क्रिएट your email पर, सो क्लिक करते ही आपका रजिस्ट्रेशन भी हो जाएगा एंड आपका इकोसिस्टम, आपका इकोसिस्टम का डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद डेफिनेटली अपने प्रोफाइल को चेक कीजिए, आप सारी चीज़ों को चेक कीजिए एंड सेम प्रोसेस को फॉलो कीजिए। जो भी प्रोसेस इकोसिस्टम में इस समय चल रहा है उन सभी प्रोसेस को आप फॉलो कीजिए। इकोसिस्टम के हर एक फीचर्स को यूज़ कीजिए, सारी चीज़ों को देखिए, समझिए, वहाँ पे फ्री प्रोडक्ट्स भी अवेलेबल हैं, जैसे कि ओ मेल, ओ नेट, ओ टीम, उसको यूज़ कीजिए। ओ कनेक्ट का फ्री ट्रायल स्टार्ट कीजिए, O-Connect को यूज़ कीजिए चौदह दिन के लिए फ्री में। तो इन सभी चीज़ को आप यूज़ कीजिए और प्रोसेस को फॉलो करते रहिए, इसी हिसाब से आप आगे बढ़ते रहिए फ्रेंड। तो ये रहा एफिलिएट लिंक को Share करना एंड उसके थ्रू किसी को ज्वाइन करने का प्रोसेस। इसके बाद अब हम बात करते हैं कि अगर हमारे एफिलिएट लिंक के ज़रिए कोई भी नया पर्सन इकोसिस्टम में ज्वाइन होता है, रजिस्टर करता है, तो उसका डिटेल हमें कहाँ पर दिखेगा। सिंपल सा प्रोसेस है, अपना इकोसिस्टम लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड पर माई यूज़र का जो फीचर है उसमें उस पर्सन का नंबर ऐड हो जाएगा। फॉर एग्जांपल, अगर आपके टीम में, आपके ऑर्गेनाइजेशन में, आपके डायरेक्ट में कोई भी पर्सन पहले से नहीं था तो वहाँ पे ज़ीरो ऑलरेडी होगा। सो ज़ीरो के जगह पे अगर आपने एक पर्सन को इनवाइट किया है, एफिलिएट लिंक Share किया है और अगर उसने रजिस्ट्रेशन किया है तो वहाँ पे एक नंबर शो करेगा और जैसे आप माई यूज़र पे क्लिक करेंगे तो उसका डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगा फ्रेंड्स। और उसके बाद माई यूज़र के जस्ट नीचे एक फीचर और दिया गया है एफिलिएट। सो एफिलिएट में भी वो नंबर शो करेगा। अगर आपने किसी एक पर्सन को एफिलिएट लिंक Share करके रजिस्ट्रेशन करवाया है तो एक नंबर वहाँ पे ऑलरेडी शो कर देगा फ्रेंड, यानी कि आपने एक पर्सन को इन्वाइट कर लिया है, एफिलिएट लिंक के जरिए रजिस्ट्रेशन करवा लिया है, तो वो नंबर भी वहाँ पे शो करेगा। तो इस प्रकार से जब भी कोई नया पर्सन रजिस्टर करता है आपके इकोसिस्टम में आपके लिंक के जरिए, तो उसका डिटेल आप माई यूज़र में देख सकते हैं और एफिलिएट में उसका नंबर ऐड हो जाएगा। एंड आप माई कॉन्टैक्ट में जाके भी देख सकते हैं, उसका डिटेल वहाँ पर ऑलरेडी ऐड हो जाएगा, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। तो आप हर जगह उसका डिटेल आप देख सकते हैं, माई यूज़र में भी, माई कॉन्टैक्ट में भी एंड एफिलिएट में भी नंबर ऐड हो जाएगा। एक नंबर, दो नंबर, यानी कि जितने भी पर्सन को आप इन्वाइट करेंगे वो नंबर यहाँ पे बढ़ता जाएगा। इस प्रकार से आप अपने सभी कस्टमर्स का मीन्स जितने भी न्यू पर्सन आते हैं आपके इकोसिस्टम में रजिस्ट्रेशन करते हैं, उनका डिटेल आप चेक कर सकते हैं, उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं एंड आगे की जानकारी, आगे का जो प्रोसेस है आप उनको बता सकते हैं, गाइड कर सकते हैं, ताकि वो भी आने वाले टाइम में जितने प्रोसेस इकोसिस्टम के रिगार्डिंग होने वाले हैं उसकी जानकारी लें और आगे बढ़ते रहें फ्रेंड। तो ये थे फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट एफिलिएट लिंक के रिगार्डिंग जो मुझे लगा कि इसके बारे में आपको बताना चाहिए। आई होप ये सभी पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आगे होंगे और वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव ज़रूर लगी होगी। इन्फॉर्मेटिव लगी हो सो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स को Share कर दीजिएगा एंड चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।